अब बात कर लेते हैं नब्बे विधानसभा सीटों वाले Chhattisgarh की। Chhattisgarh में raman singh का पंद्रह साल का कार्यकाल, लेकिन आज का वोट प्रतिशत सी वोटर का क्या कह रहा है? छत्तीस फीसदी vote share BJP को, सैंतीस फीसदी vote share Congress पार्टी को, सोलह फीसदी यानी के खाते में, और अब भी ग्यारह फीसदी वोटर Chhattisgarh में अनडिसाइडेड है। एक फीसदी का अंतर, सैंतीस फीसदी वोट प्रतिशत के साथ कांग्रेस आगे बढ़ती हुई, छत्तीस फीसदी के साथ BJP दूसरे नंबर पर। अशोक वानखेड़े जी, इस पर क्या सीटें देंगे आप आज?
कांग्रेस को मैं तीस दूंगा, BJP को भी मैं तीस दूंगा और अन्य को मैं दस दूंगा।
मेरे ख्याल में आप चालीस, मेरे अगर हम वो गणना करें चालीस।
सॉरी, चालीस चालीस दस, चालीस चालीस दस।
अच्छा, तो मुझे ये बताइए, आप जल्दी से मुझे ये बताइए, एक फीसदी का वोट डिफरेंस है, फिर भी आप कैसे दोनों को बराबर सीट दे रहे हैं? Congress को तो एज है ना वोट प्रतिशत पे।
देखिए, मैं सिर्फ सिर्फ इसलिए कह रहा हूं कि BJP ने टिकट बहुत गलत बांटे हैं, लेकिन कांग्रेस ने जो टिकट बांटे हैं उससे भी गलत है।
अच्छा अच्छा अच्छा,
दूसरी बात, कांग्रेस के पास फेस नहीं है, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है उनको वहां पे।
हाँ ठीक है, चलिए दोनों बातों पर मैं बात करूंगी, लेकिन उससे पहले पालेटी जी, अब आप अपनी सीट दीजिए
आ, मेरे हिसाब से कांग्रेस को तैंतालीस सीट्स, BJP इकतालीस, अन्य को छह सीट।
और इसके पीछे क्या स्ट्रैटेजी आपने अपनाई, आपको क्या लग रहा है?
नहीं, देखिए, पिछले तीन चुनावों में जो vote share का मार्जिन है वो एक दो परसेंट ही रहा है।
ठीक है,
सो एक दो परसेंट लीड अगर किसी पार्टी को मिलता है तो वो आगे रहेगी। पर इस बार जो है जोगी और मायावती का जो गठबंधन हुआ है
उसने उसने गड़बड़ किया।
वो बड़ा दिलचस्प होने वाला है, उस पर नजर रहेगी।
वो वो, वो क्योंकि पिछले
ठीक है पालेटी जी, मैं इस पर आऊंगी, लेकिन मेरे साथ यहां पर prem sukla जी मौजूद है। prem sukla जी, बहुत कांटे का मुकाबला लग रहा है और Chhattisgarh में तो ऐसा लग रहा है कि raman singh के पंद्रह साल के कार्यकाल के बावजूद आज की तारीख में त्रिशंकु विधानसभा लग रही है।
क्योंकि दो हज़ार तेरह में भी ऐसा था कि लोगों ने raman singh को तो हरा ही दिया था। चुनाव जिस दिन मतगणना हुई उस दिन भी सुबह तक जो है हराया जा रहा था, बारह बजे दोपहर तक raman singh जी को पराजित घोषित किया गया था। लेकिन हुआ क्या कि वहां raman singh जी के नेतृत्व में, चाउर बाबा के नेतृत्व में Chhattisgarh ने जनादेश दिया और इस बार भी छत्तीस से भाजपा अड़तीस हो जाएगी और छत्तीस से सैंतीस से कांग्रेस जो है चौंतीस पर गिर जाएगी। और आप देखेंगे कि फिर भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में, फिर आदरणीय raman singh के नेतृत्व में Chhattisgarh जो है जनादेश देगा।
अच्छा, तो मेरे ख्याल में rajiv tyagi जी की मैं प्रतिक्रिया ले लूं इस पर। rajiv tyagi जी, अशोक वानखेड़े जी ने कहा BJP ने गलत टिकट बांटे, लेकिन कांग्रेस ने उससे भी गलत टिकट बांटे। और दूसरी बड़ी बात यह कि Chhattisgarh में आपका कोई चेहरा नहीं है, इसीलिए आज भी आप लोग वहां शिद्दत कर रहे हैं आगे निकलने के लिए।
देखिए, ये बात जो आपने कहा कोई चेहरा नहीं, हालांकि चेहरे हमारे पास अनेक हैं, लेकिन ये भी सत्य है कि नक्सलियों ने सबसे ज़्यादा वार कांग्रेस पार्टी पे किया और कांग्रेस पार्टी के हमारे सारे नेताओं को शहीद करने का काम किया क्योंकि वो नक्सलवाद के विरोध में थे।
जी
फिर भी वरवर राव वरवरा राव के साथ तस्वीर खिंचवा रहे हैं महाराज।
अब Chhattisgarh के विषय में बहुत स्पष्ट दो बातें कहना चाहता हूँ। भारतीय जनता पार्टी के मैनिफेस्टो में था, देखिए पंडित जी आप बोल लीजिए फिर, देखिए पंडित जी आप बोल लीजिए, बोल लीजिए पंडित जी।
पंडित जी, फिर भी वरवरा राव के साथ आपके नेता फोटो खिंचवा रहे हैं।
पंडित जी मैं अपना टर्न भी आपको देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है,
ओहो, देखिए
नहीं, फिर
देश की जनता देख रही है,
आप लोग संयम से अपनी बात
भी थोड़ा सा याद दिला नहीं,
मैं बीच में नहीं बोल रहा हूं
रखिए, देश
बोलिए त्यागी जी।
आपके, ना बोलता हूं कभी पंडित जी।
की जनता देख रही है क्योंकि देश की जनता ही बोल रही है इस पर। मैं आप लोगों के पास आगे आऊंगी, अपनी बात कह लीजिएगा rajiv tyagi जी। अभी राजस्थान की बारी है, लेकिन उससे पहले Chhattisgarh में ग्राउंड जीरो पर किस तरह की चुनावी हलचल है, आइए जल्दी से इस रिपोर्ट पर नजर डालते हैं। दंतेवाड़ा नक्सली हमले को लेकर सीएम raman singh ने इमरजेंसी बैठक की। दंतेवाड़ा नक्सली हमले में घायल दो जवानों को इलाज के लिए रायपुर लाया गया। दंतेवाड़ा के तेलम गांव में वोटिंग के लिए पहली बार बना पोलिंग बूथ, गांव वाले वोट करने के लिए उत्साहित। Congress प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने पनामा पेपर घोटाले का आरोप लगाकर raman singh की जांच की मांग की।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।